रवस्कार आपके साथ मैं हूँ अर्पितार है तो वो एहन तारीख एक बार फिर से देख लीजे जिसमें कृशी कानूनों और इसके विरोध में चले किसान आंदोलन का इतिहास दर्ज गो गया है ये तक्स्वीरे आज जो इतिहास दर्ज हुआ उसकी गवाही देते हुई किसान काफी खुश और प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने आज जो एलान किया उसको लेकर आवाला गलत प्रतक्रियां भी आ रही है जहां विपक्षे कह रहा है कि पहले अगर जाग जाते तो इतन आखरी विकल आखरी रास्ता यही था कि कानूनों को वापस ले लिया जाए जिसका एलान आज सुबैन नौ बजे प्रधान मंत्रीन नरेंद्र मोदी ने कर दिया तो क्रिशिय कानून वापसी को लेकर अब जहां एक तरफ जशनी की तस्वीरे सामने आ रही है वहीं विपक आज की तस्वीरे देखिए अलग अलग जहों की तस्वीर हम आपको लिखा रहे हैं बुलंचेर, पटियाला, प्रयागराज, गासेपोर, बारा बंकी, मुदफर नगर, सिंगूब ओडर और अंबर्सर यह अलग अलग जहों की तस्वीरे हम दिखा रहे हैं लेकिन तस्वी या जो होगी उसको पूरी की जाए है यूपी की सियम योगिया जित्यनाथ ने कहा कि पीम के फैसले का हम अविननन करते हैं हाला कि योगी ने ये भी कहा कि तुरिशी कानून का फायदा कुछ किसानों को हम समझाने में नाकाम रहे है वही दिली के सियम अरुन के जिवाल ने कहा कि किसानों की जीत है किसानों के आगे सरकार को जुकना पड़ा किसानों के जीत है पूरे मुद्दे पर क्या कह रहे हैं जरा वो भी आपको सुन वापते है इस तरीके से बीजेपी को एक तरीके से वो बहुमत नहीं मिल पाया वो सीटे नहीं मिल पाया उस कारण से ही तीनों कानून वापिस लिए विपक्ष क्या कह रहा है मैं इस पर ज्यादा टिपनी नहीं कर पाऊंगा वगर मैं मानता हूँ कि इस पावन पर परकुर्पुर्व के दिन जो निर्ने केंदर ने लिया है वो वेलकमिंग है परदान मंतरी का ये निर्ने कहीं न कहीं किसानों से कंस्रेक्टेशन को भी बढ़ाएगा खेती को आने वाले बविश्य में लापदारी कैसे बनाया जाए उस पर भी निर्ने करेगा और मैं तो ये मानता हूँ कि ये अगर बापिस लिए गए हैं तो एक डेमोक्रेटिक कं परदान मंतरी के अंदर एक लंबे चलते एजिटेशन को देखते वे परदान मंतरी निर्ने लिए हैं लेकिन किसान चाहे राखेश टिकत हूँ या टिक्री बार्डर पे बैठे हुए किसान हैं वो ये कह रहे हैं कि जब तक पारलेमेंट से ये कानून वापस नहीं हो है कि मेरे भाई ने कहा था राउल गांधी ने कि आखिरकार किसानों को जो है जीत मिलेगी और सरकार को जुकना पड़ेगा सरकार जुक गई मिसिस गांधी मास्टर गांधी क्या कहते है उस पे तो मैं टिपनी नहीं करूँगा बर मैं मानता हूँ कि 350 दिन से उपर का जो किसान का संगर्ष था उसकी जीत हुए एक सवाल है कि इतने सारे केसिस हुए हैं बहुत से किसान जो है सैकड़ों की संख्या में मारे गए हैं उनके लिए क्या है देखिए जहां नॉन लीथल एक्टिविटी में कोई एफ आयर हुई है सड़क जाम करने के लिए उनके उपर जरूर अविचार करेंगा और कि हैं चुनाओ बाद ये फिर से जो हैं कानून को लाइंगे अगर दिल साफ नहीं होता तो मुझे लगता है आज के दिन इतना बड़ा निर्ट फैसला देखिए प्रतिक्रियाएं आ रही है कैप्टन अमरिद्द सिंग्या क्या रहे हैं जरा सुनिए युनैनिमस्ली पास करवा कि हमने गवर्णनेट को देखे आये थे कानूनों के खिलाब तो फैक्ट तो ये हैं अब कहने को कोई भी क्रेडिट ले ले कोई भी बोले फैक्ट इस कि प्राइमिनिस्टर ने किया है और उनकी गवर्णने किया है और हम उनके बहुत धनवादी अब कि अब हमारी लडाई यहां तक थी कि इन तीनों कानूनों को संसद में पास किया गया था वहीं से इनको खत्म किया जाए किसानों से कोई अपील करना चाहेंगे नहीं मैं कहूंगा कि आज खुशी का दिन है आज गुर्पुर्भ है आज आपके करतारपुर साफ का लांगा खुल गया आप जाके उदर मता ठेक सकते हो और आपके तीनों कानून खत्म होगे आप तो खुशी का मनाओ आज उदर क्यो यह तो I think this is completely wrong तो पंजाब के पूर मुख्य मंतरी कैप्टन अवींदर सिंग कह रहे हैं कि अब किसानों को खुशी मनानी चाहिए और अपने घरों को जाना चाहिए और प्रधान मंतरी ने जो दिल अपना दिखाया है उसके लिए धन्यवाद भी करना चाहिए कैमरामेन ग तीनों क्रिशी कानून रद्ध कर दिये गए हैं ऐसे में आजम गढ़ के किसान क्या चाहते हैं क्या सोच रहे हैं वो कितने जादा खुश है किस तरह की उमीदे हैं पीछे गन्ने की लहलाती हुई फसल है तो उसकी आगे हमारी मौजूद्गी है नहीं लोगों से जानते है प्रधानमंतरी ये नहीं आलान कर दिया तीनों क्रिशी कानून अब रद्ध होगा गया है की से लेकिन वो समझा नहीं पाए किसानों को अपनी मन की बात सही तरीके से तो आपको लग रहा है सही कि रद्ध करके अच्छा कर दिये तो इससे फादा मिलेगा बीजेपी तो च लग रहा है फाइदा होगा किसको होगा किसको फाइदा होगा सभी लोग उनको फाइदा होगा आप बताइए बीजेपी पतो फाइदा देखे की चुनाव है तो फाइदा होगा ही उसको रद हो गया तो अखिलेश यादव जी कहा रहे हैं कि हमने पूरवांचल एक्सप्रिस रूब्त नाजानिकाथ किसान वहाँ पे सहीद हो गया उसके बावजोद जो हमारी चुनाओ को देखते वुए नया नया जुमले दे रही है नयीय कानून लाकर के फिर उसको वापिस कर रही है इससे सरकार औरूर बहुत अच्छा किया लेकिन हमारे जो किसानों का बल्दान दिया गया है उसका भरपाई कौन करेगा मदलए परेपाई कर दिया पॉषुन कर सक्रादा । खेती आप करते हैं तो आपको लग रहा है कि सरकार ने यह रद्द कर दिया अच्छा किया लेकिन जो किसान जिनकी जान गई है उनके परिवार वालों की बहतरी के लिए बिल्कुल बिल्कुल अच्छा इससे फायदा किसका होगा यह बताए अखिलेश जी कह रहे हैं युन्ह परिशानी है परिशानी है परिशानी है तो फ्री में आज देने की बात करें कोरोना काल में मुफ्त में आज मिला है यह देखों से पर चली बताबा तक अक किसानों के लिए और क्या करें सरकार पर जो है कि करें किया जो है कि सब्सक्राइब करें और खात का जो है किया ने करेड़ घट करें सुधाय हो पानी का जो है कि यहaard तेल का अध़ुओव जीत हासल की लेकिन आजमगड अखलेश यादव यहां से विजई हुए अब यहां के किसानों का यही कहना है कि सरकार की ओर से एक अच्छा कदम बढ़ाये गया है तीनों क्रिशी कानून रद्द करके लेकिन जो महंगाई की मार पढ़ रही है उस पर यह लोग चाते हैं कि महंगाई को भी कम करें और डीजल और खाद के दाम में गिरावट आए तभी किसानों को इसका फायदा हो पाएगा कैमरा परसन हिमाशी शर्मा संजे कुमार के साथ चित्रा त्रपाथी आजमगड आज तक तो अब सरकार इसको इस तरीके से देख रही है कि एक बड़ा फैसला यहाँ पर किसानों के लिए लिया गया प्रधार मुत्री नरेंद्र मूदी ने भी इस बात को कहा कि हम समझा नहीं पाए किसानों को लेकिन देखिए प्रतक्रिया आनि बंद नहीं होई है सुझे वाला और अनिल विच्च क्या कह रहे हैं सुनिए साथ सो से अधिक किसानों को आतम हत्या के लिए मजबूर किया गया और लखीमपुर खीडी में तो देश के ग्रह राज्यमंत्री के बेटे और उनके सहयोगियों ने किसानों को अपनी जीपों के टायरों के नीचे रौन दिया पर मुदी सरकार ने आज अपना अपराद सुविकार किया है अब बारी है किसानों के साथ मजबूरों के साथ मेहनत कशों के साथ इस देश का पेट पालने वाले लोगों के साथ मिलकर अपराद की सजा तै करने की जो देश की जनता हर हाल में तै करेगी परकास उस्व के पावन परवड़ आज परधान मंत्री नरिंदर मोदी जी ने तीनों कृशी बिल वापस लेने की गोश्रा की है। तमाम किसानों को इसका स्वागत करना चाहिए, अपने धरने समाब्त कर देने चाहिए और अपने अपने घरों को जाकर अपने नियमित कामों की और लगना चाहिए। दे दर्शन इस अवाम चुन्दे है, पंजाब दे लोकां चुन्दे है, तिन करोड पंजाबियां कि मैंनूर राब देखदा है, नर्मे नारायन है। वही इस पर ओवैसी ने भी अपनी प्रत्रिया दी है, क्या कहा है सुनिये। पहले दिन से हम सब लोग अपोजिशन के पार्टी सब लोग कह रहे थे कि ये तीनों खानून अनकॉंस्टिटूशनल है मोडी सरकार को कॉंस्टिटूशन में कोई राइटी नहीं था कि वो इस तरह खानून मनाए दूसरा ये सरफ खानून इसलिए बनाया गया क्योंके मोडी अपने इगो की साथ़िसफैक्शन के लिए अपनी अनानियत और हंगार के लिए उन्हें ये खानून बनाया और इस खलट और काले खानून की वज़े साथ सो किसानों को अपनी जाने खोने खोनी पड़ी अगर वो अपने एगो को बाजू रखते और अपने सम्विधान को सामें रखते तो ये खानून बनता नहीं और ये 700 किसान अपनी जान उनको देनी नहीं पड़ती तो ये फैसला बहुत देर के बाद हुआ है बहुत देर लगा दी महरमा आते आते और तीसरी बात ये है कि मोड़ ये मशुरू से कह रहा हूँ ये सरकार डरती है जब जनता रोट पर निकल कर प्रोटेस्ट करती है और ये दूसरा एक्जामपल है कि पहले तो सी डेबल एनर्सी कर प्रोटेस्ट आपने देखा कि पूरे देश में मुसल्मानों के साथ सेकुलर लोग ठहरे अभी तक रूल्स नहीं बने उसके दूसरा ये किसानों का अंदोलन तो ये यखिनन किसानों के अंदोलन की किसान के तमाम किसानों की ये कामियाबी है आज एक बड़ा फैसला हुआ है प्रदान मंसरी नरेंदर मोदी ने तीनों कृष्टी कानून वापस लेने का इलान किया पिछले साल 27 सितंबर से दिली की तीन बॉर्डरस पार किस्तानों का अंदोलन चल रहा है और इसी शो में हम आपको राश्च के नाम पियम मोदी के संबोधन का एहम हिस्सा दिखाएंगे सबसे पहले देखे किस तरह पियम मोदी ने कानून वापसी का एलान किया मैं आज देश वाश्यों से एक शमा मागते हुए सच्चे मन से और पवित्र रदे से कहना चाहता हूँ कि शायद हमारी तपस्या में ही कोई कमी रही होगी जिसके कारण दिये के प्रकास जैसा सत्य कुछ किसान भाईयों को हम समझा नहीं पाए आज गुरु नानक देवजी का पवित्र प्रकाश परव है यह समय किसी को भी दोस्त देने का नहीं है आज मैं आपको पुरे देश को यह बताने आया हूँ कि हमने तीन कुरुषी कानूनों को वापस लेने का रिपील करने का निर्णे लिया है इस महने के अंत में शुरू होने जा रहे है समसत सत्र में इसी महने में हम तीन कुरुषी कानूनों को रिपील करने की सम्विधानिक प्रक्या को पूरा कर देंगे साथियो मैं आज अपने सभी अंदोलन रत किसान साथियों से आगर कर रहा हूँ आज गुरु परब का पवित्र दीन है अब आप अपने अपने घर लोटे अपने खेत में लोटे अपने परिवार के बीच लोटे आईए एक नई शुरुवात करते हैं नए सिरे से आगे बढ़ते हैं साथियों आज ही सरकार ने किसी खेत्र से जुड़ा एक और अहम फैसला दिया है जीरो बजट खेती यानि प्राकृतिक खेतु को बढ़ावा देने के लिए देश की बदलती आवश्यक्ताओं को ध्यान में रखकर क्रॉप पैटर्न को बैज्यानिक तरीके से बदलने के लिए MSP को और अधिक प्रभावी और पारदर्सी बनाने के लिए ऐसे सभी विश्यों पर भविश्य को ध्यान में रखते हुए निरने लेने के लिए एक कमिटी का गठन किया जाएगा इस कमिटी में केंद्र सरकार राज्य सरकारों के प्रतिनीदी होंगे किसान होंगे कृष्य विज्यानिक होंगे कृष्य अर्थसात्री होंगे साथियों हमारी सरकार किसानों के हित में काम करती रही है और आगे भी करती रहेगी मैं गुरु गोविन सिंजी की भावना में अपनी बात समात्त करूंगा देही शिवावर मोहे है सुब कर्मन ते कभू न टरो हे देवी मुझे ये वर दिजिये कि मैं सुब कर्म करने से कभी पीछे ना हटूँ जो किया किसानों के लिए किया जो कर रहा हूं देश के लिए कर रहा हूं आप सभी के आशिरवाद से मैंने मेहनत में पहले भी कोई कमी नहीं की थी आज मैं आपको विश्वाद दिलाता हूं कि अब और ज्यादा मेहनत करूँगा ताकि आपके सपने साकार हो सके देश के सपने साकार हो सके किसानों के कल्याण और नेक नियत से तीनों कानून लाए गए थे किसानों के सुझाओ पर सरकार कुछ प्रावधान बदलने को भी तैयार हो गई थी लेकिन कोशिशों के बावजूद कुछ किसानों को समझाया नहीं चासका हमारी सरकार किसानों के हित में हर संभव कदम उठा रही हैं लगातार एक के बाद एक नए कदम उठाती जा रही है किसानों की आर्थिक स्थिति सुधरे उनकी सामाजिक स्थिति मजबूत हो इसके लिए पूरी इमानदारी से काम कर रही है साथियों किसानों की स्थिती को सुधारने की इसी महाभियान में देश में तीन कृषी कानून लाए गए थे मकसद ये था कि देश के किसानों को खास कर छोटे किसानों को और ताकत मिले उन्हें अपनी उपज की सही कीमत और उपज बेचने के लिए जादा से जादा विकल्प मिले बर्सों से ये मांग देश के किसान देश के किसी विशेशग्यों देश के किसी अर्थसास्त्री देश के किसान संगठन लगातार कर रहे थे पहले भी कई सरकारों ने इस पर मन्थन भी किया था इस बार भी संसद में चर्चा हुई मन्थन हुआ और ये कानून लाए गए देश के कोने कोने में कोटी कोटी किसानों ने अनेक किसान संगठनों ने इसका स्वागत किया समर्थन किया मैं आज उन सभी का बहुत बहुत आभारी हूँ धन्यवाद करना चाहता हूँ साथियों हमारी सरकार किसानों के कल्याण के लिए खासकर छोटे किसानों के कल्याण के लिए देश के क्रसी जगत के हित में देश के हित में गाओं गरीब के उजवल भविश्य के लिए पूरी सत्य निष्ठा से किसानों के प्रती पूर्ण समर्पण भाव से नेक नियत से ये कानून लेकर आई थी लेकिन इतनी पवित्र बात पूर्ण रुप्षे शुद्ध किसानों के हित की बात हम अपने प्रयासों के बावजूद कुछ किसानों को समझा नहीं पाए बले ही किसानों का एक वर्ग ही विरोद कर रहा था लेकिन फिर भी ये हमारे लिए महत्वपूर्ण था क्रिशी अर्थसास्त्रियों ने वैज्याकिनिकों ने प्रगतिशिल किसानों ने भी उन्हें कुरुषी कानूनों के महत्वर को समझाने का भरपूर प्रयास भी किया हम पूरी विनम्रता से खूले मन से उन्हें समझाते रहें अनेक माध्यमों से व्यक्तिगत और सामुहिक बात्चित भी लगातार होती रही है हमने किसानों की बातों का उनके तर्क को समझने में भी कोई कोर कसर बाकी नहीं छोड़ी कानून के जिन प्रावधानों पर उन्हें एतराज था सरकार उन्हें बदलने के लिए लिए भी तैयार हो गई दो साल तक हमने इन कानूनों को सस्पेंट करने का भी प्रस्ताव दिया इसी दोरान ये विशय माननीय सर्वोच नयाले के पास भी चला गया ये सारी बाते देश के सामने हैं प्रस्ताव कि अपने पांच दसक के सारवजनिक जीवन में मैंने किसानों की परिशानियों को उनकी चुनोतियों को बहुत करीब से देखा है महसूस किया है इसलिए जब देश ने मुझे दोहजार चौदा में प्रधान मंत्री के रूप में सेवा का अवसर दिया तो हमने क्रिशी विकास किसान कल्यान को सर्वोच्च प्राथ्फिक तादी साथ्यों इस सच्चाई से बहुत लोग अंजान है कि देश के सो में से असी किसान छोटे किसान है उनके पास दो हेक्टर से भी कम जमीन है आप कल्पना कर सकते हैं इन छोटे किसानों के संख्या दस करोड से भी ज़्यादा है उनकी पूरी जिन्दगी का आधार यही छोटी सी जमीन का टुकड़ा है यही उनकी जिन्दगी होती है और इस छोटी सी जमीन के सहारे ही वो अपना और अपने परिवार का गुजारा करते हैं पीधी दर पीधी परिवारों हमें होने वाला बटवारा इस जमीन को और छोटा कर रहा है इसलिए देश के छोटे किसानों की चुनोतियों को दूर करने के लिए हमने बीज, बीमा, बाजार और बचत इन सभी पर चोटरफा काम किया सरकार ने अच्छी क्वालिटी के बीज के साथ ही किसानों को निमकोटेड यूरिया, स्वाइल हेल कार्ड, माइक्रो इरिगेशन जैसी सुविधाओं से भी जोड़ा हमने 22 करोड स्वाइल हेल कार्ड किसानों को दिये और इस वैज्यानिक अभियान के कारण एग्रिकल्चर प्रोड़क्शन भी बड़ा